Good morning children. Today we will study chapter 4 8 page number 33 topic function of a stem. आज हम चैप्टर फोर पढ़ेंगे पेज नंबर 33 टॉपिक है functions of a stem. Functions मतलब काम, स्टेम यानी तना। आज हम इस वीडियो में देखेंगे तने के क्या क्या काम होते हैं। तना जो है एक प्लांट के लिए क्या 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 काम करता है। First, the stem helps the plant to stand straight. तना जो है हेल्प करता है प्लांट की स्टैंड मतलब खड़ा होने में, स्ट्रेट यानी सीधा, स्टैंड यानी खड़ा होने में, स्टैंड यानी सीधा। तना जो है प्लांट को सीधा खड़ा होने में हेल्प करता है। अगर किसी पेड़ में तना नहीं होगा तो वो क्या सीधा खड़ा हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। Second, the stem carries water and minerals from the roots to the leaves and other parts of the plants. Stem जो है वाटर और मिनरल्स को जो है नीचे जड़ से लेकर ऊपर पत्तियों तक पहुंचाता है और पौधे के बाकी हिस्सों में भी उसको पहुंचाने का काम करता है। हम जो पौधों को पानी डालते हैं तो हम क्या करते हैं, नीचे जड़ों की तरफ पानी डालते हैं, तो वो पानी नीचे जड़ों से होता हुआ जड़ें कहाँ तक पहुँचाती है, ऊपर तने तक, और तनों से होता हुआ वो ऊपर पत्तियों में और पौधे के अन्य दूसरे भागों तक पहुँचता है। तीसरा, some plants such as sweet potato and sugar cane store food in their stem. कुछ प्लांट्स जो होते हैं जैसे कि स्वीट पोटैटो और शुगर कैन जो है वो अपने अंदर जो है फूड स्टोर करके रखते हैं, इसलिए हम उनको खा भी सकते हैं। कुछ स्टेम खाने के लिए भी यूज़फुल होते हैं या उनका यूज़ खाने में भी किया जाता है, जैसे कि स्वीट पोटैटो, शुगर कैन। इसके अलावा जैसे हम जो टर्मरिक या हल्दी यूज़ करते हैं वो भी एक टाइप का स्टेम होता है, और जो जिंजर यूज़ करते हैं, अदरक यूज़ करते हैं, वो भी स्टेम होता है। तो इस तरह से स्टेम जो है एक प्लांट के लिए अलग अलग तरह से यूज़फुल होता है। लीव्स पार्ट का, प्लांट का नेक्स्ट पार्ट है लीव्स। पहले मैंने आपको रूट पढ़ाया था, उसके बाद मैंने स्टेम पढ़ाया आपको। अब हम क्या पढ़ेंगे, लीव्स। अब लीव्स क्या हेल्पफुल होती है या लीव्स का क्या काम होता है प्लांट में। Leaves are called the kitchen of the plant. Leaves को जो है, लीव्स यानी पत्तियाँ, पत्तियों को जो है किचन ऑफ द प्लांट कहा जाता है, यानी कि पौधों का रसोई घर कहा जाता है। Because they make food for the plant, क्योंकि जो है वो प्लांट के लिए खाना बनाती है, फूड प्रोड्यूस करती है, इसलिए उनको किचन ऑफ द प्लांट कहा जाता है।
Leaves are of various shapes and size. Leaves जो होती हैं वो अलग अलग शेप्स और अलग अलग साइज़ की होती हैं। कुछ लीव्स बहुत बड़ी होती है, कुछ लीव्स बहुत छोटी होती है। जैसे कि देखो यहाँ पिक्चर में दिखाया गया है कि बनाना लीव्स का शेप ऐसा होता है, कोकोनट की पत्ती ऐसी होती है, गुलाब की पत्ती ऐसी होती है, नीम की पत्ती ऐसी होती है। इस तरह से जो है अलग अलग जो लीव्स होती है वो अलग अलग तरह की होती है। Do you know leaves contain a green pigment called chlorophyll which helps them to make their food. जैसे हमें खाना बनाने के लिए अलग अलग तरह के मसालों की ज़रूरत होती है, उसी तरह से लीव्स में भी एक पिगमेंट पाया जाता है, एक स्पेशल थिंग पाई जाती है, वो ग्रीन कलर की होती है, वो होता है पिगमेंट होता है जिसका नाम है क्लोरोफिल, जो खाना बनाने में पत्तियों की हेल्प करता है। इसीलिए मैक्सिमम जो लीव्स होती है वो ग्रीन कलर की होती है, क्योंकि उनमें पिगमेंट पाया जाता है जिसका नाम है क्लोरोफिल, और इस पिगमेंट क्लोरोफिल की हेल्प से ही जो है पत्तियाँ फूड प्रोड्यूस करती हैं। पार्ट्स ऑफ अ लीफ। अब वो लीफ के क्या-क्या भाग होते हैं, लीफ के क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। लीफ चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, सब में सेम पार्ट्स होते हैं। अब हम देखेंगे लीफ के part. First stomata. Stomata it helps the plants to exchange gases. Stomata जो है पत्ती पर पाए जाने वाले वो छोटे-छोटे छेद होते हैं जिनकी हेल्प से जो है पत्तियाँ गैसों का एक्सचेंज करती है, यानी कि गैसों का आदान प्रदान करती हैं। पत्तियों पे वो पाए जाने वाले छेद इतने छोटे होते हैं कि वो हमें आंखों से दिखाई नहीं देते हैं, और उन छोटे-छोटे छेद की हेल्प से ही पत्तियां क्या करती है कि कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर लेती है और ऑक्सीजन को बाहर निकालती है। मेन वेन, मेन वेन यानी मुख्य शिरा। The thick vein in the centre of the leaf. Main vein क्या होती है? लीफ के सेंटर में जो एक मोटी सी डंडी होती है ना, डंठल, वो क्या होती है? मेन वेन होती है। जैसे हमारी बॉडी में नसें होती है ना, उसी टाइप से ये जो लीव्स होती है ना, इसकी बॉडी में भी इस टाइप की नसें पाई जाती है। Side vein, a network of veins that arise from the main vein. Main vein से जो छोटी छोटी पत्तियाँ ये निकली होती है ना लाइंस, इनको कहते हैं हम साइड वेंस। ये बहुत अलग अलग तरह की सारी पत्तियों में होती है, किसी में बहुत ज़्यादा होती है, किसी में थोड़ी कम होती है, पर होती ये सबके अंदर है। ये पत्ती को सीधा बनाए रखने का काम करती है। इसके अलावा जो वाटर्स और मिनरल्स होते हैं वो इसके द्वारा ही पत्तियों में इधर से उधर आते जाते हैं, या पत्तियों से दूसरे भागों में जाते हैं और दूसरे भागों से पत्तियों में आते हैं। Leaf blade, the flat portion of the leaf. Leaf का जो ये पूरा इस भाग हमें ऊपर चपटा भाग दिखाई देता है, ये पूरा ये क्या होता है? लीफ ब्लेड होता है, जो इसको शेप देता है। स्टॉक, Connects leaf to stem. Stalk वो डंठल होता है, वो डंठल होता है जो कि जो है इसको पेड़ से जोड़ने का काम करता है। कुछ पत्तियों में स्टॉक होता भी है, कुछ पत्तियों में नहीं भी होता है। कुछ लीव्स डायरेक्ट स्टेम से जुड़ी होती है। तो चाहे पत्ती छोटी हो या चाहे बड़ी हो, उन सब में ये जो है मेन पार्ट जो है पत्तियों के दिखाई देते हैं। और ये सब चीज़ें बहुत नॉर्मल है, स्टोमेटा को छोड़ के आप ये सब चीज़ें आपको नॉर्मली पत्तियों में दिखी जाती है। सिर्फ स्टोमेटा दिखाई नहीं देते हैं क्योंकि वो बहुत छोटे होते हैं और वो सिर्फ इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की हेल्प से ही हम उसको देख सकते हैं। फंक्शंस ऑफ अ लीफ, जैसे हमने रूट के फंक्शंस पढ़े, जैसे हमने स्टेम के फंक्शन पढ़े, ऐसे ही अब हमें पता चलेगा कि लीफ जो है प्लांट के लिए क्या-क्या काम करती है। First, green leaves make food for the plant in the presence of air, water, chlorophyll and sunlight. जैसे हमें खाना बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है, गैस की, तेल की, नमक, मिर्च, ये वो, इन सब, इसी तरह से पत्तियों को भी जो है फूड प्रोड्यूस करने के लिए एयर की, वाटर की, क्लोरोफिल की और सनलाइट की ज़रूरत होती है। और जब ये चारों होते हैं, प्रेजेंस होते हैं, तभी वो फूड प्रोड्यूस कर सकती है। ठीक है, this process is called photosynthesis. Photosynthesis वो प्रोसेस होती है जिसके थ्रू जो है लीव्स जो है फूड प्रोड्यूस करती हैं। Second, on the under side of the leaves are tiny pores called stomata. मैंने अभी आपको बताया जब मैंने स्ट्रक्चर बताई थी कि जो लीव्स होती है उसके निचले वाली सतह पर छोटे-छोटे पोर्स, छोटे-छोटे छेद होते हैं जिन्हें स्टोमेटा कहते हैं। Leaves exchange gases through these pores. Leaves जो होती है इन पोर्स की हेल्प से जो है गैसों का एक्सचेंज करती है। जो गैस उन्हें ज़रूरत होती है वो अंदर लेती है और जिस गैस की ज़रूरत नहीं होती उसको वो बाहर निकाल देती है। जैसे हम नाक से अंदर बाहर करते हैं सांस को, वैसे ये भी अपने छेद से करती है। They take in carbon dioxide and give out oxygen through stomata. जब उन्हें फूड प्रोड्यूस करना होता है तब वो कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर ले लेती है और ऑक्सीजन को बाहर रिलीज़ कर देती है जो हम यूज़ करते हैं। और जब उनको ब्रीथ करना होता है तब वो भी ऑक्सीजन को अंदर लेगी और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालती है। Third, some leaves like mint and spinach store food. कुछ लीव्स ऐसी होती हैं जो अपने अंदर फूड को स्टोर करके रखती है। जैसे हम कहते हैं ना, जब ज़्यादा खाना बन जाता है तो थोड़े टाइम के लिए उसको रख देते हैं। ऐसे ये भी क्या होता है, जब ज़्यादा फूड बना लेती है तो थोड़े टाइम के लिए कुछ फूड को इकट्ठा कर लेती है अपने अंदर। जैसे कि मिंट यानी पुदीना, स्पिनच यानी पालक। कुछ पत्तियाँ ऐसी होती है जो अपने अंदर फूड को इकट्ठा करके रखती है, जैसे कि पुदीने और पालक में। Leaves of lettuce and cabbage are also edible. कुछ पत्तियाँ जैसे कि लेट्यूस यानी कि एक टाइप का सलाद होता है, ये सलाद में यूज़ होता है, और कैबेज यानी कि बंद गोभी, ये भी जो है खाने में यूज़ होती है और ये भी एक टाइप की लीव्स ही है। कुछ लीव्स आपको यहाँ पिक्चर्स में भी दिखाई गई है। इस तरह से जो है लीव्स प्लांट के लीव्स की स्ट्रक्चर हमने पढ़ी और लीव्स के जो जो फंक्शंस है वो हमने पढ़े। तो इस तरह से ये प्लांट के लिए यूज़फुल होती है।